राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है स्वाभिमान। शॉपिंग के बैग हाथ में लिए सुनैना घर में घुसी ही थी तो देखा उसका सात महीने का बेटा पीयूष उसकी सास सरिता जी के हाथों में था और जोर जोर से रो रहा था, जबकि उसकी सास सरिता जी उसे चुप कराती जा रही थी और बीच बीच में पीयूष की केयर टेकर शीला को भी डांट रही थी। अचानक सुनैना को सामने देखकर शीला सुनैना से बोली, देखिए मैम, अब हम यहाँ पर काम नहीं करेंगे। आपकी सास ने हमारी अच्छी खासी बेइज्जती करी है, आप किसी और को रख लीजिएगा। अरे पर पर हुआ क्या है? जो भी हुआ है पूछ लीजिए अपनी सास से। अब हम यहाँ पर एक पल भी नहीं रुकेंगे। सुनैना अपने सारे बैग्स एक तरफ रखकर शीला को रोकती रही और शीला उतनी ही तेजी से घर से बाहर निकल गई जैसे कोई चोरी की हो। ये देखकर सुनैना को बहुत गुस्सा आया। गुस्से में आंख लाल कर वो घर में घुसते ही सरिता जी से बोली, क्या किया आपने? आपको पता भी है कि केयर टेकर मिलना कितना मुश्किल होता है। खुद ने तो पूरी जिंदगी घर और बच्चों में बिता दी, पर मेरा सुख चैन आपसे देखा नहीं जा रहा है। गांव की गंवार हैं आप और गंवार ही रहेंगी। कितनी बार कहा है आपसे कि जिन हाथों से आप गोबर उठाया करती थी उन हाथों से मेरे पीयूष को छूना भी मत। पर फिर भी कहते कहते सुनैना सरिता जी के पास गई और पीयूष को जबरदस्ती इनकी गोद से छीनने की कोशिश करने लगी। पीयूष को परेशान देखकर सरिता जी ने पीयूष को अपनी गोद से हटाकर सुनैना को उसे ले जाने दिया, पर अंदर से सरिता जी की आत्मा चित्कार उठी। आंखों में से आंसू आ चुके थे। उनकी गलती क्या थी? सिर्फ ये कि वो गांव की रहने वाली थी। पति तो बहुत पहले ही छोड़कर इस दुनिया से चले गए थे। एक ही बेटा था अमन। गांव में खेती बाड़ी कर अपने उस बेटे को बड़े प्यार से पाला था। बेटा पढ़ने में अच्छा था तो उसे शहर पढ़ने के लिए भी भेजा। हालांकि इसके लिए उन्होंने अपनी खेत की जमीन भी बेच दी। बस रहने के लिए छोटा सा घर और दो गाय थी उनके पास, जिनका दूध बेचकर वो अपना गुजारा कर लेती थी। इधर अमन पढ़ लिखकर बड़ा आदमी बन गया और शहर में ही उसने सुनैना से शादी कर ली। पर सरिता जी फिर भी खुश थी। शादी के बाद सुनैना एक ही बार अपने ससुराल गई थी।
जब सरिता जी ने कुल देवी की पूजा के लिए उन्हें बुलाया था। सरिता जी का गाय का गोबर उठाना, उनकी साफ सफाई करना सुनैना को बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। मन ही मन वो सरिता जी से घृणा करने लगी। मुश्किल से सुनैना गांव में सिर्फ एक ही दिन रुकी। उसके बाद सरिता जी जब भी गांव से शहर आती, सुनैना उन्हें रसोई में किसी चीज को हाथ भी नहीं लगाने देती। यहाँ तक कि जब पीयूष हुआ था तब भी सुनैना सरिता जी को पीयूष से हमेशा दूर रखती थी। पीयूष के लिए सुनैना ने शीला को केयर टेकर रख लिया था, पर कभी सरिता जी को हाथ नहीं लगाने देती। सरिता जी कई बार पीयूष को गोद में लेने के लिए तड़पती, पर सुनैना बवाल खड़ा कर देती। अम्मा ने एक दो बार कहा तो सुनैना ने काफी हंगामा भी किया था। बेटा बहू को लड़ते देखकर सरिता जी ने खुद अपने मन को रोक लिया, पर आज सुनैना अपने बेटे को शीला के हवाले छोड़कर शॉपिंग पर गई हुई थी। इधर शीला अपने मोबाइल में लगी हुई थी। उसे ये भी ध्यान नहीं रहा कि पीयूष खेलता खेलता सीढ़ियों की तरफ आ चुका है और सीढ़ियां चढ़ने के चक्कर में तीन चार सीढ़ियां ऊपर भी और चढ़ चुका था। अचानक पीयूष का पैर फिसला और वो नीचे गिर गया और जोर जोर से रोने लगा। उसका रोना सुनकर सरिता जी खुद को रोक नहीं पाई। वो पीयूष को गोद में लेकर चुप कराने लगी, साथ ही साथ शीला को भी डांट रही थी। उसी समय सुनैना आ गई और बिना किसी बात को जाने उसने तिल का तार बना दिया, जिसका फायदा शीला ने उठाया और चुपचाप घर से निकल गई। सुनैना इतनी गुस्से में थी कि उसने एक बार भी ये नोटिस नहीं किया कि पीयूष के सिर पर चोट लगी हुई है। थोड़ी देर बाद अमन घर आया तो सुनैना ने कमरे में से पीयूष को लेकर बाहर निकलकर आई और आते ही सरिता जी को चिल्लाते हुए बोली, लगा दी ना मेरे बेटे के सिर पर चोट। अचानक सुनैना को इस तरह चिल्लाते देखकर अमन हैरान रह गया। क्या हुआ सुनैना, तुम चिल्ला क्यों रही हो? क्या हुआ है पीयूष को? मुझसे क्या पूछते हो, अपनी माँ से पूछो। देखो जरा पीयूष के सिर पर कैसे स्वेलिंग आई हुई है। गिरा दिया तुम्हारी माँ ने मेरे बेटे को। इन्हीं के कारण आज शीला भी काम छोड़कर चली गई। क्यों आती है ये मेरे बेटे के पास? आखिर क्या बिगाड़ा है मैंने इनका? सुनैना ने अमन को पीयूष की चोट दिखाते हुए कहा। अमन ने सवालिया भरी नजरों से सरिता जी की तरफ देखा। बेटा तुम्हारे घर में कैमरे तो लगे हैं, खुद देख लो। शीला कितना अच्छे से ध्यान रखती थी इसका, पर उससे पहले बेटा मेरा गांव का टिकट करा दे। मेरा स्वाभिमान की बहुत धज्जियां उड़ चुकी है। बहू तुम्हें गाय का गोबर उठाने वाले हाथों से घिन आती है तो एक काम करो, दूध दही पनीर सब कुछ खाना बंद कर दो।
क्योंकि ये किसी मशीन से नहीं बनते। अगर मुझसे घिन आती है तो मेरे बेटे से भी घिन आनी चाहिए। आखिर इन्हीं हाथों से पाल पोसकर इसे बड़ा किया है। कितनी आसानी से तुम कह देती हो कि दूर रहो मेरे बेटे से। अरे वो मेरा पोता भी है, उसे तुम अपने माँ के घर से नहीं लाई थी तो उस पर तो कुछ मेरा भी हक होगा, पर कुछ कहने का फायदा नहीं है। तुम तुम्हारे शहर में खुश रहो, मैं अपने गांव में अपनी गायों के साथ खुश हूँ। माना कि दोनों जानवर है, पर कम से कम मुझे अपना तो समझती है। कहते हुए सरिता जी ने हाथ जोड़ दिए और कमरे में जाकर अपना सामान बांधने लगी। इधर अमन ने फुटेज चेक की तो पता चला गलती शीला की थी, लेकिन सुनैना से तो ये भी नहीं हुआ कि वह सरिता जी से माफी मांग ले। अमन ने जरूर सरिता जी को रोकने की कोशिश भी की, पर प्यार पर स्वाभिमान हावी हो चुका था। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना।